वेल्कम तू सक्सेज मंत्र श्वागत है आपका आपके अपने चनल सक्सेज मंत्र में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे देखेंगे कि किस तरह से आप 2019 में जो सेप्टेंबर में एंवीएस का एक्जाम होने वाला है तो आप किस तरह से उसे क्वालिफाई कर सकते हैं किस कि अचीव कर सकते हैं कि कोई बी एकजाम की परपेशन कर रहे हूं आप तो सबसे महट पूर होता है कि आप उसकी एक रणिपी बनाई बनाए आप कोई भी एक्जाम करए नहीं कर सकतेंog अब देखिय जो इस वीडियो में आपको इस टेप से बताय जा रहे हैं तो 25 कि वीडियो को लास्ट तक जरूर्व देखिए का लिए आपके पास विधियो को समय बचा हुआ है तो आप चाहे तो अभी भी प्रप्रेशनि को अच्छा और अपनी और रेक्ड कर सकते हैं कि पूंकि कोई भी एक्जाम होता है last time की preparation सबसे ज़्यादा महातफूर होती है तो देखिए जो इस पर बात कर रहे हैं four steps हैं आपको four steps से बताए जाएंगे और अगर आप लोगों ने इसको follow कर लिया जो four steps आप लोगों को बताए जा रही हैं अगर आपने इनको follow कर लिया तो आप यह मान के चलिए कि आप बहुत चांसे आपकी बढ़ जाएंगे आपको इस competitive exam को क्रेक करने के लिए तो जले हम लोग बतने देखते हैं देखते हैं कि आफिर जो four steps हैं वो कौन-कौन से हैं देखिए first of all क्या होता है कि आपको कोई भी exam करना है तो आपको सबसे पहले उसकी syllabus को focus करना होता है उसका क्या syllabus दिया है जिसे इसमें मैं TZT and PZT and जो miscellaneous teachers हैं various posts हैं assistant commissioner की post हैं सभी post के बारे मैं discuss करूंगी तो सबसे पहले आपको अपना जो को N.V.S का सलेवस है आपको इसको फोकस करना है आपको उसको पढ़ना है क्या-kya PZT मैंने उसका भी वीडियो आपको जाल दिया है तो आप चाहें तो प्लेलिस्स में जागर करके देख सकते हैं बिक प्लान होता है कि आपको solve previous year के question paper उठाने हैं जो question paper है previous year में जितना जादा से जादा पुराने से पुराने paper last year का paper अगर आपको मिल जाता है तो previous year के question paper को आप उठाएं उनको read करें उनसे क्या होता है कि आपको ये मालुम जल जाएगा कि आपकर जो questions put up हुए है किस level के put up हुए है और क्या question पूछे गए है क्या criteria रहा है question का कितना difficult रहे हैं कितना easy रहे हैं even आपको इन सारी बातों का पता चल जाता है कि आखिरकार जो question paper था उसका level क्या था level आपको पता चल जाता है तो दूसरा जो है शौल previous year question paper पर तो इस पर आपको focus करना है इसके बाद अगर एक के deep study of those topic which is repeated आपको उस topic पर बिसेश focus करना है जो repeat हुआ है जिसे आपने माली जिए आठ साल के previous year question paper उठा लिए अब अगर आपने देखा कि William Shakespeare repeated हुए है कई बार repeated हुए है तो आप यह मान करके चलिए कि William Shakespeare repeat होंगे और questions William Shakespeare से पूछे जाएंगे यह बिलकुल fact है तो repeated जो questions होते हैं repeated topics होते हैं उनको cover करने की कोशिश की जाते हैं आप उनको cover करिए इसके बाद आपने देखे जो study करनी है वह according to you slave से ही करनी है यह ध्यान दीजिएगा यह जरूरी नहीं है कि आप particular कोई एक book से करें यह दो book से करें यह दस book use करें ऐसा कुछ नहीं है आपको ऐसा करना है कोई भी एक book भी अगर आप उठाके देख लेंगे तो आपको उसका किस तरह से क्या करना है यह आपको पता चल जाएगा एक book copy होती है आपका यह हो गया इसके बाद देखिए जो आपने सारे topics है उसको focus कर लिया इसके वाद करते हैं तो काफी कुछ परप्रेशन आपकी बहतर हो जाती है जिसमें देखिए अगर हम बात करें टीजीटी एंड पीजीटी के पीजीटी के अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें आपका तो आपका सब्जेक्ट रिलेटिड होता है और अबसूस्च चाहिए अंगर अपना लेगों घाल अनुक्ता विक्वण देखिए डिंस complaint और टीजीटीर होता है करके आप अभी से इस रड़नीती को तैय करें और अपनी तैयारी है उसको फोकस कर दें त्यूंकि लास्ट समय है ज्यादा समय भी नहीं है जादा से जादा से ज्यादा दो, चार जड़ने एक्जाम हो सकता है सेप्टेमबर में हो ही जाएगा और अगर बढ़ता है तो तो ज्यादा समय नहीं है इस वज़े से आप इस तरह से अपनी तयारी को करिए और हमारा भी प्रयास है कि आप लोगों के लिए डेली तॉप 20 जनरल अवर्नेस के कोश्चंस सब्जेक्स से रिलेटेड कोश्चंस आप लोगों के लिए लेकर आये जाएंगे तो आप चैनल को और सब्सक्राइब करके वैल आइकन उजरूर कर दिएगा क्योंकि जो भी अगर लाइब शेशन होते हैं और जो भी पॉइंट्स होते हैं आप लोगों तक जो भी वीडियो अपलोड की जाते हैं तो आप लोगों उससे आवेर रहें और उसको पर सब्सक्रणिए तुकि सम बहुत ज्यादा कॉंपेटिक्शन हो गया है तो अब बहुत एक थोड़ा सा हाइर लेवल पर सुखी और टीजीटी टीजीटी केदरी विद्यालेक वेकंसी नवोदे विद्यालेकी वेकंसी बहुत बढ़िया है और इसके बाद केवीएस की वेकंसी भी आने की संभावना है हो भी बहुत जल्दी ही आएगी तो यहीं वेपेशन आगे भी आप लोगों को काम आएगी तो थोड़ा सा ध्यान रखी और भी सीरियस तो भी केंट्नियों तो थैंक यू एंड और अल्दावेस्ट